जय हिंद। आपके अपने चैनल New study 24 के brahmastra सीरीज में आज हम विद्युत धारा के बारे में बताएंगे और साथ ही ये भी बताएंगे कि bpsc दरोगा एंड अदर कंपटीशन में इससे कितना मार्क पूछा जाएगा। ये बताने से पहले आप ये समझिए, ये जो वीडियो आपको प्रोवाइड कर रहे हैं वो चार महीना का प्री प्लानिंग है और एवरी डे आपको तीन वीडियो देते हैं, जिसमें ये जो वीडियो अभी आप देख रहे हैं वो गाइड वीडियो आपको क्वेश्चन बैंक और सिलेबस का पूरा एनालिसिस करके देते हैं। इसके बाद जो हम सेकेंड वीडियो देते हैं वो टॉपिक वाइज टेस्ट, जिससे आपकी हर वो कमी को, को आप खुद पहचान सके कि हम कहाँ गलती किए हैं, क्योंकि कंपटीशन अब उतना आसान नहीं रहा है, तो आपको कंपटीशन के मद्देनज़र देखते हुए आपको क्या करना है, पढ़ना है। इसके बाद एक्सप्लेनेशन वीडियो, यदि आप गांव में हैं, यदि आपके पास संसाधन का कमी है या आप वैसे नहीं समझ पा रहे हैं, तो आप एक्सप्लेनेशन वीडियो के माध्यम से आप समझ सकते हैं। ये चार महीना का जो brahmastra सीरीज है, आप कांस्टेबल से आईएएस तक की कहीं भी कुछ भी तैयारी कर रहे हैं तो वहाँ आपको पीटी लेवल का, प्री लेवल का तैयारी में काफ़ी सहायता मिलने वाला है। तो आप क्या करिए, यदि अभी तक आप हमारे चैनल से नहीं जुड़े हैं तो जल्दी जल्दी जुड़िए, सब्सक्राइब कीजिए और अच्छा लगे तो दोस्तों के पास शेयर कीजिए। वीडियो प्रारंभ करने से पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा, क्योंकि अब आप पढ़ाई को थोड़ा सीरियस लें, क्योंकि अब पेंडेमिक के कारण जो भी एग्ज़ाम रुका हुआ है सभी एग्ज़ाम लिया जाएगा, इसलिए आप तैयारी में देर ना कीजिए और सीरियस होकर पढ़िए, क्योंकि आपका मेहनत एक दिन रंग लाएगा। आज हमारे सर से पसीना चू रहा आपके लिए, तो आप जब तक पसीना नहीं बहेंगे तब तक तैयारी नहीं होने वाला है, क्योंकि सफलता जो होता है ना, पसीनों की मेहनत से ही होता है। एक कहावत है, कौन कहता है आ-, आसमान में छेद नहीं होता, कौन कहता है आसमान में छेद नहीं होता है, एक पत्थर उठा के तो फेंक। कहने का तात्पर्य इसका ये हुआ, यदि आप शिद्दत से मेहनत कर रहे हैं तो करते हैं तो टाइम तो लगेगा, लेकिन सफलता जरूर मिलेगा। इलेक्ट्रिक करंट चालू करते हैं, विद्युत धारा। विद्युत धारा को समझने से पहले सबसे पहले उसका बेसिक पॉइंट समझिए। इसमें क्या होता है कि आवेश होता है, आवेश, आवेश कैसे होता है, तो इलेक्ट्रॉन। आप जब पदार्थ का भाग देखिए तो पदार्थ का पाद में इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, तो उसमें जो इलेक्ट्रॉन भाग है, इलेक्ट्रॉन क्या होता है, आवेशित होते हैं और इलेक्ट्रॉन का आदान प्रदान को आवेश कहते हैं। और जब आवेश गतिशील हो जाते हैं तब विद्युत धारा कहते हैं। तो आप विद्युत धारा समझ गए। अब विद्युत धारा के आधार पर यदि देखें तो डिवाइड कितने भाग में किया गया है, तो वो चार भाग में। वो हो गया कुचालक, कुचालक के बाद हो गया अर्धचालक, सुचालक और अतिचालक। तो आप कुचालक, अर्धचालक और सुचालक ये तो जानते होंगे। अतिचालक अब क्या होता है ये थोड़ा समझा देते हैं। अतिचालक ऐसे पदार्थ होता है जब उसको क्या करें 110 डिग्री माइनस में ले जाके 110 से 20 डिग्री माइनस में ले जाएंगे तो उसका प्रतिरोध जीरो हो जाता है। तो प्रतिरोध जीरो होने की वजह से ही इसको क्या करते हैं, उसे अति अतिचालक कहते हैं, जिसमें प्रतिरोध शून्य हो। तो ये तो आप समझ गए कि आपको ये बेसिक पढ़ना है, ये बेसिक समझ गए आपको। अब ये समझिए कि एग्जाम में क्या-क्या पूछा जाता है। तो एग्जाम में पूछा जाता है जैसे ओम का नियम की जो फार्मूला है, फार्मूला का उपयोग करते हुए मैथमेटिकल टाइप का सवाल भी पूछा जाता है। साथ ही इसका विद्युत धारा को किससे मापा जाता है, किस यंत्र से विद्युत धारा को मापा जाता है, विभवांतर किससे मापा जाता है, प्रतिरोध का मापन कैसे किया जाता है। तो मतलब यहाँ इकाई, हम पीछे पढ़े थे ना इकाई, बस वही इकाई से क्या करता है, क्वेश्चन पूछता है। यहाँ तक तो आप समझ गए। अब ये समझिए विद्युत धारा को दो प्रकार में, में डिवाइड किया जाता है, एसी और डीसी। क्या करता है, विद्युत धारा को दो भाग में बांटा जाता है, एसी और डीसी। अब एसी और डीसी समझिए। एसी धारा क्या होता है, एसी धारा हम ध्वनि चैप्टर आपको पढ़ाए थे तो अनुप्रस्थ तरंग बताए थे। अनुप्रस्थ तरंग कैसे चलता है, सर्पाकार, ठीक उसी प्रकार से एसी धारा भी दिशा और परिणाम दोनों बदलते रहते हैं, मतलब ऐसे डन चलते रहते हैं, दिशा और परिणाम बदलते हैं। दिशा और परिणाम बदलने की वजह से ही, जैसे कि आप जनरेटर में देखिएगा, यदि आपको ये व्यवहारिक लाइफ में देखना है तो आप जनरेटर के पास जाइए, जब जनरेटर चलेगा तो बल्ब भुक भुक करते रहता है, कम ज़्यादा कम ज़्यादा कम ज़्यादा होते रहता है, तो वो पता चलता है। इलेक्ट्रिक करंट पे अभी में भी होता है, लेकिन उसमें बहुत कम होता है, जिसके वजह से आपको नहीं पता चलता है। लेकिन वो जनरेटर पे जाइए तो आप वहाँ पता चलते रहता है। इसके बाद होता है डीसी धारा। डीसी धारा हम पढ़े थे साउंड में ही, अनुप्रस्थ तरंग। अनुप्रस्थ तरंग में क्या देखे थे, धक्का दे देकर मतलब सीधे चल रहा है, एक दिशा में चल रहा है धक्का देकर। तो उसी प्रकार से वो डीसी धारा जो होता है वो सीधे लाइन में चलते हैं, मतलब सीधा चलते हैं। तो आप तो समझ गए एसी और डीसी। अब ये समझिए कि डीसी धारा का उपयोग कहा गया, जैसे जितना भी सेल है, बैटरी है, बैटरी की धारा जो होता है जो रासायनिक क्रिया के द्वारा होता है और उसे एब्जॉर्ब भी किया जा सकता है। तो आप समझ गए। बाकी आपको यदि इसमें डिटेल से पढ़ना है तो आप एक्सप्लेनेशन वीडियो देखिए, एक्सप्लेनेशन वीडियो में पूरा हम डिटेल से पढ़ाते हैं। इस वीडियो में आपको थोड़ा मतलब इंट्रो दे रहे हैं थोड़ा अच्छा से, जिससे कि आप समझ पाए, आपको पढ़ने में भी थोड़ा मज़ा आए। समझ गए।
अब ये पूछिए और ये बात समझिए, और साथ ही अब आपको क्या पढ़ना है, ऊर्जा का रूपांतरण अब देखना है, क्योंकि एग्जाम में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आता है तो या तो इकाई से आता है या फार्मूला से आता है, चाहे ओम का नियम का फार्मूला हो, चाहे विद्युत धारा का जो फार्मूला हो वहाँ से आता है, या नहीं तो कहीं से क्वेश्चन आता है तो ऊर्जा का रूपांतरण से क्वेश्चन आता है। ऊर्जा का रूपांतरण में आपको देखना है, जैसे कि विद्युत मोटर किस ऊर्जा को किस ऊर्जा में रूपांतरित करते हैं, तो विद्युत मोटर क्या होता है, विद्युत मोटर विद्युत लग गया तो मतलब विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में रूपांतरित करेंगे। वैसे डायनेमो, डायनेमो किस ऊर्जा को किस ऊर्जा में रूपांतरित करता है, तो डायनेमो जो है आपको यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करते हैं। तो ठीक इसी प्रकार से और सारे भी ऊर्जा रूपांतरण यंत्र हैं, तो उस यंत्र के बारे में आप देखिए, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन लगभग रेगुलर सब एग्जाम, चाहे bpsc दरोगा या ssc बैंकिंग जो भी एग्जाम हो, यहाँ से क्वेश्चन पूछता है। इलेक्ट्रिक करंट, विद्युत धारा, यहाँ से क्वेश्चन पूछता है। तो ये आप पूरा पूरा समझ गए, पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। धन्यवाद।